हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे यूपी बोर्ड रिजल्ट के कि हाई स्कूल का जो रिजल्ट है वो कब आएगा और इंटर का रिजल्ट कब आएगा। तो हम बता दें कि हाई स्कूल और इंटर का जो रिजल्ट है वो दोनों एक ही दिन आएंगे, अर्थात हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का रिजल्ट एक ही दिन आएगा। साथ में जैसा कि आपको ज्ञात है कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो चार मार्च से समाप्त हो चुके थे तथा आपकी जो मूल्यांकन कार्य है अर्थात कापियाँ जो चेक होना शुरू हुई हैं वो 18 मार्च से कापियाँ चेक होना शुरू हो चुकी हैं और ये कापियाँ अब भी चेक हो रही हैं। अभी तक कापियों को जो कार्य है वो 60 से 70 परसेंट तक कापियाँ चेक हो चेक हो चुकी हैं और 30 परसेंट अभी कापियाँ शेष हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि पाँच से आठ तारीख तक, पाँच से आठ अप्रैल तक जो कापियाँ हैं आपकी चेक हो जाएंगी और उसके उसके पंद्रह दिन बाद अर्थात कापियाँ चेक होने के पंद्रह दिन कम से कम लगेंगे आपके नंबर अपलोड करने में वेबसाइट में। तो आपका जो रिज़ल्ट है वो जो है अप्रैल अप्रैल महीने के लास्ट तारीख तक सत्ताईस या फिर अट्ठाईस तारीख को आएगा। आगे आपको बता दें कि जब आपका रिज़ल्ट आएगा तो आप अपना रिज़ल्ट कैसे चेक करेंगे। आपको अपना रिज़ल्ट चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल में जाना है। गूगल गूगल में जाके आप सर्च करेंगे U P M S P. U P M S P जब आप सर्च करेंगे तो एक वेबसाइट निकल के आएगी आपके सामने U P M S P dot E D U dot in. जब आप इस वेबसाइट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होके आएगा। इस पेज पे जाने के बाद आप यहाँ पे लेफ़्ट साइड में देखेंगे तो इस प्रकार से होम का एक ऑप्शन आएगा, जहाँ पे इस प्रकार से थ्री लाइनें इस प्रकार से बनी होंगी। इन लाइनों पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार से ऑप्शन खुल के आएंगे, एक होम का, पहचान, लॉगिन, बोर्ड और महत्वपूर्ण लिंक का। जब ये आपके सामने ओपन हो जाए तो आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण लिंक पे क्लिक करना है। जब आप महत्वपूर्ण लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर बहुत सारे ऑप्शन इस प्रकार से खुल के आएंगे। तो एक यहाँ पे देखेंगे कि समस्त परीक्षा फल का एक ऑप्शन आपके सामने खुल के आएगा। जब आप इस समस्त परीक्षा फल में क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, जहाँ पे लिखा होगा हाई स्कूल इंटरमीडिएट का परीक्षा फल और यहाँ पे शो करेगा हाई स्कूल कक्षा दस का परीक्षा फल वर्ष 2022 और यहाँ पे 23 और ये इंटरमीडिएट का। और रिजल्ट आने के बाद यहाँ पे इसी प्रकार से शो करेगा और यहाँ पे 2022 की जगह 2023 शो करने लगेगा और यहाँ पे इंटरमीडिएट यहाँ पे है, यहाँ भी, भी 2023 शो करने लगेगा और उस दिन आपका रिजल्ट आ जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक कर, जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से वो पेज ओपन होके आएगा। पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे अपना जनपद और परीक्षा वर्ष, यहाँ पे अपना जनपद चुन लेना है। बहुत सारे सारे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे आ जाएंगे। आप जिस डिस्ट्रिक्ट के हैं वो डिस्ट्रिक्ट चुनना है और यहाँ पे परीक्षा वर्ष जो है 2023 चुन लेंगे। 2023 चुनने के बाद यहाँ पे आपको नीचे इस जगह पे enter your 10 digit roll number, यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना होगा। रोल नंबर जैसे ही डालेंगे उसके बाद व्यू रिजल्ट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपका जो रिजल्ट है वो ओपन होके आ जाएगा। तो ये जल्दी आपको लास्ट अप्रैल तक आपको रिजल्ट शो करने लगेगा। और साथ में आप, आप जान ही चुके हैं कि आप अपना रिजल्ट कैसे देखेंगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।